बोल बम, सुल्तान गंसे बैजनात धाम के इस पावन पवित्र रियात्रा में आप सभी का स्वागत करते हैं जिसका नाम है गंगा बोले बमबम पावडबाई शुद्ध प्लस सकते ही शिव है, शिव ही सुन्दर है और इसी सुन्दर रूप का दर्शन करने हम कवरिया पत पर आगे बढ़ रहे हैं और गंगा बोले बमबम अपनी गती के साथ आगे बढ़ रहे हैं साथ नहे कवरिया गन हम और आप और हम पहुँच चुके हैं इम्राबंग आईए आगे बढ़ते हैं दिपक बम चलिपक बम दिपक बम बोल बोल ऑlex चलिपक बम अब आगे बागे का रहें बताई कैसा है आगे का रास्ता लगा इतना दूर्ट कहां अब सुल्टान गंसे करीब करीब 73-74 किलो मीटर की दूरी पर है हम लोग आज सुभा से करीब तेरा 14 किलो मीटर की आत्राताय कर चुके हैं अच्छा यहां पर चारो तरफ जंगल ही जंगल है आप सब देखे ही होंगे चारो तरफ यह एक लंबा सा पड़ाव था यहां तक के सकते हैं यहां पर और यहां पर अच्छा खासा सब खाने पीनों की ब्योस्ता भी की गई है बहुत बढ़िया ब्योस्ता है और यहां पर लोग आ करके लोग तहरते हैं लोग बिश्राम करते हैं आदा घंटा ए घंटा अपनी छंता कित मुताबिक लोग रुखते हैं और फ खादा! बॉलबबब! बॉलबब! बॉलबब! जीपडबम? बॉलबब! अब यहां के बाद में कोई सड़क आपको नहीं मिलेगा अब यहां के बाद में सिर्फ आपको कच्चे रास्ते ही मिलेगे पिर मिट्टी वाली सड़क मिलेगी उसी रास्ते पर आपको चलना है यहां नहीं मिल आगे पिर कही पाच किलो मिटर कर 드ष्ट जिए करके मिलेगा बम draw नहीं पबां दिखकत होने के कोई सवाली नहीं होता है बोल बंबंबंद डे रही है बम रम यह है कि जो बंढ मुध्य रिकस्ट अनगें यहां तक करिपती identify टिएज़ Strong county इतनी यातर पुरी तरह से बस्त हो जाते हैं वो बं के लिए यहाँ फेस्अ बस या कोई भी वाहन कोई भी सवारि पकड़ने कि शु़्या वह बस ऐहाँ तो यहां बर बसों का टाता लगा हुआ रहता है और वह कावरिया यहां पर आखर के 3 अगर लोग सवारि पकड़ना चाहते हैं ईं आप पर बोलने को बोल दिये थे लेकिन हमको जाने दिजे बस नहीं बाब भाइव परिक्षा की घड़ी है और आप सारे परिक्षा में पास होते आये हैं आप यहां पर भी पास हो जाएए बाब बस पकड़ने का ख्याल अपने मन से निकाल दिजेए बाब बस अगर आप बोल दिये हैं कि बाबा हमर परिक्षा ले रहे हैं तो हम इमांदारी से बाबा का नाम लेकरके हम यह परिक्षा पास होंगे तो पास होंगे लेकिन एक बात है आपके कहने पर और बाबा का असिरबाद हम पर बना हुआ है इसके करण मानिये हम यह परिक्षा प आई बॉला बाम! बॉल बाम! बॉल बाम! और हम जो देख रहा है, आप ठके ठके लग रहा है, बगल में बस है, बस लेना पसंद करेंगे? नहीं, नहीं, पदल जाएंगे. बम, अगे अगर आपको कोई दिक्कत हो जाएगा, मनि आप डैमेज हो जाएगे, तो आपको कहीं कोई गारी लेगे? बस से जाएगा, नहीं, नहीं, यह बस आपको पैसा नहीं लेगा, हमारी ओर से, हम आपको मंदिर तक पहुचा देंगे? नहीं, पदल लोग से लेंगे, बाबा के नहीं. बम, आगे अगर आप डैमेज हो जाएगे, कोई दिक्कत होगा, नहीं चल पाएगे? यह पाँचमा साल है मेरा, मैं जाम तड़ा जार खंट से हो, रानपूर बस नहीं लेंगे? नहीं, बिलकुल लेंगे, बस की खुचा देंगे, बाबा, बाबा, बहुत बुजूर्ग है, हके हुए, कमजोर लग रहा है, बस से चले जाएगे, आगे किया देंगे? बबा, बस नहीं जाएगे हम, बदा, कोई पैसा नहीं हम आपको पोचा देंगे? बिश्वास है कि पहुंचाईएगा पहुंचाईएगा जोड़ से बोलो बाम पिछली यहां तक शड़क बहुत अच्छी थी सब लेकिन आगे बहुत दिक्कत है और बस जो मिलती है बावाध हम जाने के लिए यह आकड़ी पर इसके आगे आपको बस नहीं मिलेगी कितना बस पकड़के नास्ते गाते मंदिर हम आपको पहुंचा देते हैं ने ने हम पैदली जाएंगे जितना भी कश्ट उठाना परे बाबा की लिए यहां से पैदली जाएंगे हम लोग 13 साल से हम जा रहे हैं पैदली जा रहे हैं अगर भगवान ने किया तो आगले भी पैदल जाएंगे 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 जाए यहो जेहो एमनिस्वाल भोले बाबा भोले बाबा मिलीए गया है तो चलिए बैक यह चलते हैं वापस आप आप अपर प्रस्थान करते हैं पूरा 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 सिर्वाद चलिए बापस चलते हैं अब अभी बहुत दूर अभी 25-30 किलमेटर बचा हुआ है और इन ही से मिलन इनके पास अब अब यह तो हमारे हिर्दे में हैं आप हमारे हिर्दे में निवास करते हैं तो एक बार को लिए हरा हरा महादे बस यहां से बिलकुल पास में एक ऐसा सिविर है जहां पर एलम पूरी ब्यास्था की जाती और तो और वहां पर नाज गाने के भी ब्यास्ता हो ऐसा है कि सारे कवरियों का नाच करते करते दर्द उनका सब खतम हो जाता यहां से बाबा का मंदिर करीब करीब 17 या 18 किलो मीटर के करीब होगा और बमजी इस जगह को कहा गया है कि गोड़ियारी और यह जो नदी है इसका नाम है गोड़ियारी नदी इस नदी के बारे में यह कहा जाता है कि करीब आसे 20 ताल 25 पहले यहां पर कोई बी फुल भी नहीं था और यह पुल हमको लग रहा है कि 7-8 साल पहले इस पुल का निर्माण हुआ है लगता है कि यह न बंब गुडियारी नदी अब आप उजे फुल देख रहे हैं न वह पुल का निर्माण पहले नहीं हुआ था वह अभी अभी हाल फिलाल मुझे लग रहा है कि 6-7 साल पहले उस पुल का निर्माण हुआ तो बारिश होती थी बारिश होने की वैसे नदी का जलस्तर बहुत जादा बढ़ जाता था उस वैसे कामरियों को नदी पार करने में बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता था इसलिए पुल का निर्माण किया गया ताकि उस में यहां से लोग नहीं गुजर करके लोग उस पुल से होगर के जाए जाए अजिए पूल पर चल करके देखते हैं वहां से बहुत इसके बारे में कुछ बताई है यहां से बावा का मंदिर करीब करीब 17 या 18 किलो मीटर के करीब होगा. और अर्बम जी इस जगह को कहा गया है गोडियारी और यह जो नदी है इसका नाम है गोडियारी नदी. इस नदी के बारे में यह कहा जाता है कि करीब आसे 20-25 साल पहले यहां पर कोई पुल भी नहीं था और यह पुल हमको लग रहा है कि 7-8 साल पहले इस पुल का निर्मान हुआ है और कई यह थोड़ी सी भी बारिस हो जाती थी तो इस नदी का पानी यह उफान मारने लगता था यहां का पानी कभी यहां तक रहता है घुटने तक रहता है कभी कमर तक आ जाता है तो कभी सीना भर भी चला जाता है इसका पानी और आप देख रहे हैं मनिस बम कि यहां पर सारे बम आते हैं और घंटों बैठ करके नहाते हैं खोम मस्ति करते हैं इंजवाय करते हैं यहां आप नो स्पश्री लोग वॉर्श लिन्ज्वाई लो खाते पीते हैं और वे अगर से थोड़ी दियर तक च्छु अपने गहले तो आपके सरीर का पूरा दर्द आपको शरीर का ढंटे लिखता रखुषनाकर उपने की ठीक लिया की तक पहुचने के एक मतलब रिलेक्सेशन पॉइंट है, यहां पराने के बाद एक दम रोग रिलेक्स हो, तरो ताया बम हो जाते हैं, फिर उसके बाद में यहां से सारे बम लोग कावर उठाते हैं, और बाबा के नगरी यहां से आपको चलना नहीं पड़ता है, वो खीच ले के देरी क्यों, आभी मस्ती करते हैं, तो रिलाक्स हो लेते हैं, उसके बाद अपने यातरा आगे बराएंगे, बोल भाब, बोलो भाब, बोलो भाब, अब देखे, वहां छुला बटोला है, देख रहे हैं, वहां लित्पी है, और वहां तरह तरह के खाने पीने का चीज है यहां पर तो जो लोग खा रहे हैं लोग उन लोग इसे थोड़ा बात चीट करना चाहते हैं दुलकुम अब बात कर लिजे आते हैं बात कर आया बात कर आया बात अधिये जाने में खाना खाने में जो हैं यहां की वेस्था बहुत अच्छाही अच्हा बहुत अच्छा सब्साब 59-50 उत्हुंचने वाल थे पाने में वर बहात है पहत रखने से बिल्कुष ठकान दूर होगे, काने में रोटी है, सब्जी है, सब्जाग काई द्जघ में काई है अचा अब क्सा वे युचुटे हैं? अब ही बोडरा देग काई है sil कि आए घर काई है अच्छा पता ही आपके नजार में कोई ऐसा जगह है जहां चारों तरफ से पानी बाह रहा हो अब पानी में बैठके छबर-चबर करके खाना खाने बाला कुछ एगा यही है यही है यही है पानी बिगवाए से सारा थकाई दूर हो आप बॉले नात के दार्सन कानना है खाने पीने चीजें बड़ी साफ उथरा यहां मिली है रोटी बहुत सुंदर मिली यहां का दही बड़ा कितना अच्छा लागा हो तो हम लोग खुश हो के दो दो पिलेट खाए जो हाल मेरा है वही हाली बम कहा है हमको भी पहला बार किसी का भरो से यहां चले आए जो अनंद इसके बाद जला मंज़े आ रहा है जो मज़ा आ रहा है जो इस पानी में खेलने में अनंद आ रहो खाल इन यह होगा ज़िए इसके बád फार मोंगे तो पन करल लागर म待爸爸 कपनीया वहां पर बड़ी मुज़दार अपको मिलेंगे जो कि हम उनके बारे में, हम आपको रास्ते में सब बताते चलेंगे, वहाँ पर पहुंच करके फिर आप देखीगा उनकी करमात, वो कड़ी यहां से 4-4 किलो मेटर की दूरी पर है मनिस्वाम, तो जो आगे जो बढ़े हुए हैं वो और भी आगे बढ़ जाते थे, लेकिन य यहां पर लोग घंटो लोग समय बिताते थे, तो जो पीछे जो बम जो लोग है, उनलोग को आने का मौका मिल जाता था तो अब हम लोग देम नदिभी पार कर लिये हैं, गुतड़क जाते हैं अब जिसे लोग जुंड में चलते हैं, गुरूप में चलते हैं, पचास लोग, साथ लोग, और 108 किलिमेटर की सेयात्रा में लोग आगे पीछे हो जाते होंगे, तो कैसे मैनेज करते हैं, क्या करते हैं अगर कोई साथी छूड जाता है, भी छग जाता है? अपनी अपनी चाल होती है सब बम की, अब कोई धीमा चल रहा है, कोई तेजी से चल रहा है, हमको लगता है कि ऐसे में सारे बम को एक साथ सोच करके, विचार करके कि अब हमको यहां पर उखना है, तो यह सब को बता देए, यह मैसे सब को दे दे, कि हम अब वहां पर जाकर कर नहीं होगे तो जो आगे बढ़े हैं वो और भी आगे बढ़ जाते थे लेकिन ये जो जगह आप देखें गोडियारीmonary नदी यहां पर लोग घंटों लोग समय बिताते थे तो जो पीछे जो बंब जो लोग है उनलोगो आने का मौका मिल जाता था तो धाई तीन घंटे चार घंटे के समय में वो लोग आ करके फिर से लोग मिल जाते लेकिन सब लोगों को एक साथ हो करके चलना चाहिए इस बात अब हमें साथ ध्यान देना चाहिए बीपक बंब हम चाहते हैं कि इस बिश्यप रहुआ लोग बात करके बिचने लोग आगे पीछे हैं हाँ उन साथी से बात कर लें अगर आपकी जाज़त है तो आरे प्रभ हो आपकर लिए भन्यवाद कर लिए बहुत कर लिए बहुत कर आपके बाबा के दरबार में जाईए वो भी जहां भी होंगी धीरे धीरे बाबा के दरबार में पहुचेंगी यहां जैसे आप है आपके जैसे बहुत जहां भी होंगे ना बाकी बंब लोग है परसासन के लोग मुझत्याद वो इनको बैनाध धाम तक पहुचा देंगे कहां से आ रहे हैं बंब तामिलाड उच्णने मद्रास मद्रास है कितने लोग आपके साथ हमारे साथ पंदराद में तो बाकी लोग कहा गये अगे पीछे कैसे हो जाते हैं और अब हैर वाम होंगे साथ है। मेरा बम किदार है यहां उसको पाले मतलग फिर दिया जाता है फ़ला जगा ठाहरना है अच्छा कोई भी वह आगे पिछे हो गया अगे पिछे जो जो झाएगा यहां अगे पिछे साथ आरहे हैं अपके बाकी लोग कहा है आगे बाद तुसुक आता ही आता है अब आपकी बारी है आपको लेकर चलते हैं धोले बाबा की गीप और संगीत का मज़ा ले रहें बोल बं गंगा बोले बंबं पावट बाई सुथ प्लस की यात्रा आज हम यहां बिराम देते हैं अगले एपिसोड में हम फिर मिलेंगे